Good morning students, how are you? Students, I hope you are well at home. तो बच्चों आज जो है हम लेसन नंबर सिक्स करने जा रहे हैं और जो लेसन नंबर फाइव था उसको हमने स्किप कर दिया है क्योंकि बच्चों सीबीएसई के अकॉर्डिंग जो है हमें थर्टी परसेंट सिलेबस जो है वो कम करवाना है। तो उस बेस के ऊपर जो है हमने एक बार फिफ्थ जो चैप्टर है उसको हमने स्किप किया है। तो बच्चों आज का जो लेसन है उसका नाम है न्यू आइडियाज़। तो हम पढ़ेंगे कि अपनी सोसाइटी के अंदर जो है न्यू आइडियाज़ जो आ रहे थे वो कहाँ कहाँ से आ रहे थे, हम उन्हीं के बारे में जो है आज इस लेसन के अंदर जानेंगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि हिंदुज़म के बारे में कि जो हिंदुज़म है, हिंदुत्व जो है वो क्या चीज़ थी। The Hinduism represent a gradual development of thought, philosophy and practice. तो यहाँ पर कहता है कि जो हिंदुज़म जो है ना वो रिप्रेजेंट जो है वो करता है जो ग्रेजुअल जो डेवलपमेंट है उसके बारे में, उसके जो थॉट है उसके बारे में, उसकी जो फिलोसफी यानी कि उसके जो दर्शन शास्त्र है उसके बारे में जो है ना वो यहाँ पर रिप्रेजेंट कर रहा है। A integrate a large variety of different elements. तो ये कहता है कि जो ना ये लार्ज वेराइटीज़ जो है ना वो डिफरेंट जो एलिमेंट्स है उसको जो इंटीग्रेट है यहाँ पर कर रहा है कि उसको जो है यहाँ पर बता रहा है कि यहाँ पर जो काफ़ी आइडियोलॉजी और काफ़ी ज़्यादा वैरायटीज जो यहाँ पर मिलती है तो उसके बारे में जो है हिंदुज़म के अंदर बताया गया है। In principle the Hinduism incorporates all form of belief and worship. तो ये कहता है कि जो ना हिंदुज़म के अंदर जो ना हम कह सकते हैं कि उन्होंने जो ना आ, हम कह सकते हैं कि जो सभी को जो ना वो मानने वाला था। और यहाँ पर कह सकते हैं कि जो ना हम कि जो सब सब देवी देवताओं के अंदर जो ना ये अपनी आस्था जो है वो रखता है एक तरह से। The Hindus worship the divine in all form of and are therefore very tolerant. तो तो ही जो ना कि जो हिंदुज़म जो सब के अंदर इतनी आस्था रखता है तो ही जो ना उसको बहुत ज़्यादा टॉलरेट करने के बाद भी जो ना वो काफ़ी शांत जो है वो रहता है। The essence of religion does not lie in whether there is one god or many. तो कहता है कि उसके धर्म के अंदर जो ना हम देख सकते हैं कि जो उसने जो ये कहीं भी जो ना उसने फोर्स नहीं डाला कि उसका सिर्फ एक एक भगवान है या बहुत सारे हैं। तो इस तरह से जो हम कह सकते हैं कि जो हिंदुज़म जो है वो काफ़ी एक शांत और एक अच्छी आइडियोलॉजी वाले और एक अच्छी फिलोसफी वाले जो ना इसे धर्म को हम ले सकते हैं। अब हम बात करते हैं कि जो ना हिंदुज़म के बारे में जो ना हम कौन कौन से जो ऐसे एविडेंस है या फिर ऐसी कौन सी जो उन्होंने अपनी किताबें लिखी है जिसके माध्यम से जो है जिसके मीडियम से जो है हम उनके बारे में जान सकें। तो सबसे पहले जो है यहाँ पर उपनिषद के बारे में हम पढ़ेंगे। तो जैसे कि आपने पहले पढ़ा था कि वेद के बारे में पढ़ा कि चार वेद थे, उसके बाद जो है उसके उपनिषद के बारे में वहाँ बताया गया था कि भी जो है इसके चार तो जो वेद है, चार वेद के बाद जो है उसके 108 जो उपनिषद है जिनके बारे में जो है ना उसमें डिटेल में बताया गया था।
तो आज जो हम उसी उपनिषद के बारे में जो हम और ज़्यादा अच्छे से जानेंगे। तो यहाँ पर ये कहते हैं कि the Upanishad are part of the Hindu scripture which discuss philosophy and meditations and give interpretations on the Vedas. तो यहाँ पर कहता है कि जो उपनिषद जो है ना वो हिंदी हिंदू के जो एक धार्मिक जो किताबें होती है ना, जिसके अंदर जो है फिलोसफी और मेडिटेशंस के बारे में जो है ना वो बताया गया, यानी कि उनके जो आध्यात्मिक और दार्शनिक के बारे में जो है ना वो इंटीग्रेट की भी उनके बारे में हमें बताया गया है, जो कि वेद का ही पार्ट है। The term Upanishad is derived from Upa. तो यह कहता है कि जो उपनिषद है उसका मतलब जो है वो क्या है। तो यहाँ पर उपा का जो अर्थ लिया गया है नियर, और नी का अर्थ है डाउन एंड सेट का मतलब है टू सेट, यानी कि सिटिंग डाउन नियर। तो उपनिषद का मतलब क्या हुआ, sitting down near a spiritual teacher, यानी कि गुरु। यानी कि कहता है कि जो ना गुरु के पास जो है वो बैठकर जो है वो शिक्षा ग्रहण करेगा। In order to receive instructions in religion and philosophy, this was now as the Guru Shiksha Parampara और ट्रेडिशन। तो ये कहता है कि जो ना उपनिषद का अर्थ यही है कि जो ना एक आध्यात्मिक गुरु होगा और शिष्य जो है ना उसके नीचे बैठकर, उसके पास बैठकर जो है वो उससे शिक्षा ग्रहण करेगा। तो इसी को जो हम क्या बोलेंगे, गुरु शिक्षा परंपरा या tradition. Traditional there are said to be 108 Upanishad, of these 11 are considered to be the principal Upanishad. तो कहता है कि जो ना हमारे 108 उपनिषद हैं और उनमें जो ना 11 यानी कि 11 जो उपनिषद है वो काफ़ी प्रिंसिपल है, यानी कि हम कह सकते हैं कि वो काफ़ी मुख्य है, एक बेसिकली हम कहेंगे कि वो मेन मोर देन इम्पोर्टेंट है वो 11। Most of them were written between eighth और फोर्थ सेंचुरी बीसी। तो ये कहता है कि जो ना मोस्टली जो उपनिषद है ना वो लिखे गए थे एट्थ और फोर्थ जो सेंचुरी बीसी, यानी कि आज से जो है क्रिश्चियन बिफोर क्रिश्चियनिटी से पहले जो ना ये चीज़ें लिखी गई थी। Their language is generally classical Sanskrit, यानी कि जो ना वो मोस्टली जो लैंग्वेज यूज़ करते थे वो थे हमारी classical Sanskrit. Although the oldest of them, भी कहता है कि मोस्टली जो जितनी भी जो पुरानी है वो वैदिक संस्कृत के अंदर जो लिखी गई थी, is said to have been written in Vedic Sanskrit. The main among the eleven Upanishad are Brihadaranyaka Upanishad, it is the biggest of all Upanishad. कहता है कि जो बृहदारण्य जो उपनिषद है वो सबसे बिगेस्ट जो है उपनिषद है। उसके बाद में है चंदयुग, चंदयोगा Chandogya, Chandogya Upanishad, it teach truth through, through in medium of many integrating story. तो कहता है कि जो चंदो, छांदोग्य जो उपनिषद है उसके अंदर जो ना काफ़ी स्टोरीज है और वो स्टोरीज जो है हमें सच्चाई के बारे में जो है बताई जाती है। उसके अंदर काफ़ी इंटरेस्टिंग स्टोरी है और उन इंटरेस्टिंग स्टोरी के मीडियम से जो ना हमें जो यूनिवर्सल जो ट्रुथ है उसके बारे में जो वो बताया गया था। And Taittiriya Upanishad more than any other Upanishad this one the widely study. तो यहाँ पर कहता है कि जो तैत्तिरीय जो उपनिषद है वो भी जो है ना, एक उपनिषद जो माना गया है, जो इसकी जो स्टडी है वो काफ़ी वाइडली जो है वो किया जाता है। The Upanishad explain the relationship between jiva and Brahma. तो यहाँ कहता है कि जो मोस्टली जो उपनिषद अपने वो एक्सप्लेन करते हैं किसके बारे में, कि जीवा, जीवा मतलब जो जीव जंतु है, जीव जंतु मतलब, यहाँ पर जो है लिया गया है कि जितने भी जो ह्यूमन जो है उनकी इंडिविजुअल सोल, यानी कि उनके जो आ, हम कह सकते हैं कि ये जो आध्यात्मिक जो आत्मा है उसकी स्टडी और जो ब्रह्मा जो कि सुप्रीम सोल ऑफ और गॉड, उनके बीच में रिलेशन के बारे में बताया गया है कि जो ना उनके बीच में क्या रिलेशन है। तो उसी के बारे में हम जानेंगे आगे कि ये जो चीज़ें हैं जीवा और ब्रह्मा ये क्या है और इसको कैसे जो ना वो लोग देखते थे। The main features of और टीचिंग ऑफ उपनिषद। तो यहाँ कहते हैं कि जो उपनिषद की जो फीचर्स क्या है, क्या मेन फीचर्स है, उनको टीचिंग जो कैसे की जाती थी, उनका उद्देश्य क्या होता था इसको पढ़ने के या उसको लिखने का क्या उद्देश्य रहा है, उसके बारे में हम अभी जानेंगे। The theory of transmigration and karma is accept all by all the Upanishad. तो यहाँ पर कहता है कि जो ना ये ट्रांसमाइग्रेशन के बारे में बात हो रही है कि जो जैसा जो कर्म करेगा वैसे ही जो ना उसका रिजल्ट निकलेगा। तो यहाँ पर उपनिषद के अंदर जो ना यहाँ पर कर्म यानी कि जो काम हम जो काम कर रहे हैं, ये अच्छा काम कर रहे हैं कि बुरा काम कर रहे हैं, तो उसके बारे में यहाँ बताया गया है। The principle of karma implies one previous act which determine the condition into which a jiva is reborn. ये कहता है कि जो जीवा का जो ना यहाँ पर उसने लिया गया है कि आत्मा से जो लिया है उसने, तो कहता है कि जो ना जो कर्मा के बेस के ऊपर जो ना यहाँ पर जो हमारी जीवा है, जो हम कह सकते हैं कि आत्मा का जो है फिर से पुनर्जन्म जो है वो होता है। Good act produce good result and bad act produce bad result. तो कहता है कि अगर हम अच्छे काम करेंगे तो उसका रिजल्ट जो है हमें हमेशा अच्छे ही मिलेंगे। बच्चों ये बिल्कुल यूनिवर्सल ट्रुथ है कि अच्छे काम के अच्छे नतीजे ही मिलेंगे और बुरे काम के नतीजे जो है आप अंडरस्टूड हैं, आप समझदार हो सभी कि उसका जो रिजल्ट जो है वो हमेशा बुरा ही मिलेगा।
सेकंड है the soul is immortal but it has to go through the through an unending cycle to birth and rebirth as a result of karma. When a jiva dies, it is the body that dies and the soul enters a new body. तो यहाँ पर बताया गया है कि उपनिषद के अंदर लिखा गया है कि जो ना आ, हमारी जो बॉडी है वो आ, मर जाती है बट उसके अंदर जो आत्मा है वो कभी भी नहीं मरती और वो फिर जो ना एक नई बॉडी के अंदर जो ना वो एंटर कर जाती है। और यहाँ पर जो बताया गया है कि जैसे अगर हम अच्छे काम कर रहे हैं तो हम नेक्स्ट जो हमारा जो पुनर्जन्म जो होगा, जो हमारी आत्मा का जो पुनर्जन्म होगा, वो एक अच्छे आत्मा के अंदर, अच्छी बॉडी के अंदर जाकर वो प्रवेश कर जाती है। यानी कि हम यहाँ पर कहेंगे कि अगर हमने अच्छे कर्म किए हैं तो अगला जो जन्म होगा वो हमारा काफ़ी अच्छा व्यतीत होगा। तो यहाँ पर यहाँ यही बात जो है वो समझा रहा है। थर्ड है हमारा there are three course of achieve ultimate salvation और moksha. It may be obtained through karma marg और by means of good deeds, through gyan marg और by means of the true knowledge और through bhakti marg. Intense devotion to God salvation means freedom from the cycle of birth and rebirth. तो यहाँ पर कहते हैं कि उपनिषद के अंदर ये भी बताया गया है कि जो हमें मोक्षा की, ये मोक्ष की प्राप्ति जो किस तरह से होती है। तो मोक्ष की प्राप्ति करने के लिए जो ना हमें क्या होता है कि या तो हमें जो है कर्म मार्ग जो होते हैं उसको जो है चूज़ करना होगा कि जिसमें जो है हम अपने अच्छे आदतें और अच्छे व्यवहार रखें सभी के लिए, तो वो हमें जो है मोक्ष मिल सकता है। या फिर जो हमें मोक्ष मिल सकता है कि भक्ति मार्ग पर अगर हम चलेंगे तो एक तरह से जो हमें ट्रुथ जो नॉलेज है वो हमें चाहिए, तो उसके लिए भक्ति मार्ग पर जो हमें जाना होगा, जिसकी वजह से जो है हमें मोक्ष की प्राप्ति यहाँ पर हो जाती है। और जो साइकिल और री जो हम कह सकते हैं कि जो cycle of birth and rebirth के बारे में है उसमें जो हमें मोक्ष जो है वो मिल सकता है। और फोर्थ है Brahma is regarded as the creator, Vishnu as the preserver and Shiva as the destroyer of the universe. तो यहाँ पर जो है ब्रह्मा के बारे में बताया गया है कि जो ना वो क्रिएटर है, वो सब कुछ बनाने वाला है। विष्णु जो है ना वो सबको जो है ना वो सर्वर यानी कि उसको चलाने वाला है और शिवा जो है ना वो इस यूनिवर्स को जो वो डिस्ट्रॉय भी जो वो कर सकता है कि उसके पास इतनी पावर है। तो यहाँ पर जो है ब्रह्मा, विष्णु और शिवा को जो है यहाँ पर सुप्रीम पावर जो है वो माना है। Hinduism has no founder, no central authority, no hierarchy and no organisation, it is only a way of a life. तो यहाँ पर जो है उसके बारे में बताया गया कि जो टोटली जो है ये वे ऑफ लाइफ के बारे में यहाँ पर बताया गया है। तो बच्चों आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट वीडियो के अंदर जो हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक होगा separate of Hinduism and Buddhism, Jainism, उनके बारे में जो है हम जानेंगे। Students thank you and have a nice day.